और अब खबर पंजाब के मोहाली की, जहां एक पिता अपनी नवजात बच्ची को कैरीबैग में लेकर बेचने के लिए अस्पताल पहुंच गया।
जहां डॉक्टर की सूझबूझ ने सिर्फ मासूम की जान बचा ली, बल्कि आरोपी पिता को भी हवालात के पीछे पहुंचा दिया।
मोहाली सिविल अस्पताल की इमरजेंसी में रात 10 बजे एक आदमी पहुंचा और डॉक्टर से कहा कि उसे अपना बच्चा बेचना है, तो हर कोई हैरान रह गया। डॉक्टर ने पूछा कि बच्चा कहाँ है, तो उसने पीले रंग का कैरीबैग थमा दिया। उसी कैरीबैग में थी नवजात बच्ची। हालत खराब थी, डॉक्टर ने तुरंत इलाज शुरू किया। तब तक पुलिस को सूचना दे दी गई, जिससे आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया।
ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਸੀ, ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਅੱਗੇ ਕੁਝ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਇਆ ਸੀ।
ਤੇ ਅਸੀਂ FIR register ਕਰ ਲਈ ਹੈ ਤੇ ਕਾਰਵਾਈ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ।
एक मॉल में लोडिंग का काम करने वाला आरोपी जसपाल सिंह के पहले से दो बेटे हैं, लेकिन तीसरी बार बेटी हुई जिसे बेचने वो गया था। पहले वो एक प्राइवेट अस्पताल में गया था, जहां से उसे निकाल दिया गया था। हालांकि अभी ये साफ नहीं है कि आरोपी ने यह फैसला गरीबी की वजह से लिया या फिर बेटी नहीं चाहिए थी, इसीलिए ये कदम उठाया। Bureau report, Zee Media.